आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन है the name of the given structure is. हमें यहाँ पे एक स्ट्रक्चर गिवन है, ये एक पॉलीमर है क्योंकि यहाँ पे एन गिवन है और ये रिपीटिंग यूनिट है इस पॉलीमर की। तो यहाँ पर क्या गिवन है हमें, repeating unit of a polymer, मतलब हमें ये बताना है कि ये कौन सा पॉलीमर है। ऑप्शन ए में हमें गिवन है टेरिलीन। टेरिलीन के जो मोनोमर होते हैं वो होते हैं इथाइलिन ग्लाइकॉल और टेरेप्थैलिक एसिड। इनका पॉलीमराइजेशन करवा के तो टेरिलीन का स्ट्रक्चर होगा ऐसा, O C H two C H two O C O, यहाँ पे एक फिनाइल रिंग, उसके बाद यहाँ सी ओ और फिर यहाँ पे नेक्स्ट यूनिट आएगी मोनोमर की, तो ये हमारी रिपीटिंग यूनिट है फॉर टेरिलीन। तो ये टेरिलीन जो है इसका स्ट्रक्चर ये हो गया। तो टेरिलीन और ये स्ट्रक्चर तो मैच नहीं हो रहा, इसका मतलब जो गिवन हमें पॉलीमर है वो टेरिलीन नहीं है। यहाँ पे जो हमें यहाँ बॉन्डिंग दिख रही है सी ओ एन एच, ये एक अमाइड बॉन्ड होता है और यहाँ पे जो टेरिलीन होता है वो एक पॉलिएस्टर फाइबर है, इसलिए इसके अंदर एस्टर बॉन्ड होता है, ना कि अमाइड बॉन्ड। तो ये क्या है, ये जो हमें गिवन पॉलीमर है ये एक पॉलीअमाइड है और टेरिलीन एक पॉलिएस्टर पॉलीमर है, इसलिए हमारा ऑप्शन इनकरेक्ट है। ऑप्शन बी है नायलॉन सॉल्ट। तो नायलॉन सॉल्ट तब फॉर्म होगा जब नायलॉन सिक्स सिक्स के जो स्टार्टिंग मटेरियल होते हैं एडिपिक एसिड और हेक्सामिथाइलिन डायमीन के N H two C H two whole six N H two, इन दोनों को हम हीट करेंगे तो यहाँ पर नायलॉन सॉल्ट फॉर्म होता है। यहाँ पे ये जो सी ओ है इसका जो है सी सी ओ ओ माइनस ऐसे फॉर्म होगा, इसके बाद है C H two whole four, फिर यहाँ पे फिर सी ओ ओ माइनस और फिर यहाँ पे जो अमीन ग्रुप से प्रोटोनेट हो जाते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड कार्बन के प्रोटॉन से, और यहाँ पे फॉर्म होगा ऐसे N H three plus C H two whole six N H three plus. तो ये जो फॉर्म हुआ है स्ट्रक्चर ये है नायलॉन सॉल्ट। तो नायलॉन सॉल्ट और जो हमें गिवन पॉलीमर है ये दोनों सेम नहीं है। जो नायलॉन सॉल्ट होता है वो एक यूनिट होता है और ये जो हमें स्ट्रक्चर गिवन है ये हमें रिपीटिंग यूनिट गिवन है क्योंकि यहाँ पे एन गिवन है, मतलब ये एक पॉलीमर है और नायलॉन सॉल्ट जो होता है वो मोनोमर होता है नायलॉन सिक्स सिक्स का। जब हम ये स्टार्टिंग मटेरियल जो कि है एडिपिक एसिड और हेक्सामिथाइलिन डायमीन इनको हीट करेंगे तो फॉर्म होता है नायलॉन सॉल्ट, और जब हम नायलॉन सॉल्ट, सॉल्ट को हाई प्रेशर पे हीट करेंगे तो जो स्ट्रक्चर फॉर्म होगा।
इसे हम हीट करेंगे तो ऐसे होगा C O C H two C H two whole four C O, उसके बाद आएगा एन एच, फिर है C H two whole six N H और यहाँ पे आएगा एन, क्योंकि जो ये नायलॉन सिक्स सिक्स है ये एक पॉलीमर है जो फॉर्म होता है नायलॉन सॉल्ट से और इसका स्ट्रक्चर ऐसा दिखेगा, इसकी रिपीटिंग यूनिट ये है और इसलिए हमने यहाँ पे लिख दिया एन। तो इसको मैच करो गिवन स्ट्रक्चर से, तो यहाँ पर यही स्ट्रक्चर गिवन है C O C H two whole four C O N H C H two whole six N H. तो यही हमारा गिवन स्ट्रक्चर था, इसलिए जो हमारा गिवन स्ट्रक्चर है उसका नाम क्या होगा, नायलॉन सिक्स सिक्स, इसलिए हमारा ऑप्शन सी करेक्ट है। ऑप्शन डी है नायलॉन सिक्स। तो नायलॉन सिक्स जो है वो भी एक पॉलीमाइड पॉलीमर है और इसका जो मोनोमर होता है वो होता है कैप्रोलैक्टम। तो जो नायलॉन सिक्स का स्ट्रक्चर होता है वो है C O C H two whole five N H. तो ये स्ट्रक्चर भी मैच नहीं होगा इससे क्योंकि ये तो है नायलॉन सिक्स सिक्स का स्ट्रक्चर। तो हमारा ऑप्शन डी भी इनकरेक्ट है। इस क्वेश्चन के लिए हमारा ऑप्शन सी करेक्ट है क्योंकि जो करेक्ट नेम है इस गिवन स्ट्रक्चर के लिए वो है nylon six six. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।